नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 12 अक्टूबर के द हिंदू समाचार पत्र में आए कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का समाचार विश्लेषण। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि आज के इस सत्र में हम किन-किन विषयों पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले स्वास्थ्य को संवैधानिक अधिकार का दर्जा दिए जाने के ऊपर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एडिटोरियल आया है, हम उसकी चर्चा करने वाले हैं। भारत की जो भू-विविधता है उसे कैसे बचाया जाए और वह क्यों हमारे लिए महत्वपूर्ण है, इसको आधार बना करके एक एडिटोरियल आया है, हम उसकी भी चर्चा करने वाले हैं। इसके अलावा भारत और चीन के बीच जो कोर कमांडर स्तरीय वार्ता हुई है उसको लेकर के जो न्यूज आया है और जो एडिटोरियल आया है हम उसकी भी चर्चा करेंगे। जलवायु संकट से हमें किस तरीके से निपटना चाहिए, इसको आधार बना करके एक न्यूज आया है, हम उसकी भी यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। भारतीय अंतरिक्ष संघ को लेकर के एक न्यूज आया है, हम उसकी भी यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। और सबसे अंतिम में इन विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर भी हम चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस सत्र को। आज के पेपर के पेज नंबर सिक्स पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है the next step is a constitutional right to health. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, इस पर बहुत सारी चर्चाएं हो रही हैं और आपको ये ध्यान में रखना है कि इस एडिटोरियल को लिखने वाले जो लेखक हैं उनका नाम है कैलाश सत्यर्थी और इनके बारे में आप सभी जानते ही हैं। ये टॉपिक जीएस पेपर टू पॉलिटी और गवर्नेंस से जुड़ा हुआ है और यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे को इनके द्वारा उठाया गया है कि भारत में भी स्वास्थ्य के अधिकार को एक संवैधानिक अधिकार का दर्जा दिया जाए और इसी को लेकर के यहाँ पर उनके द्वारा चर्चा किया गया है। यहाँ पर उनके द्वारा ये कहा गया है कि ये जो महामारी है उसने हमारे स्वास्थ्य देखभाल की जो प्रणालियां हैं उसमें जो कमियां हैं उसको उजागर कर दिया है और इन कमियों को हम अनदेखा नहीं कर सकते। और यहाँ पर उनके द्वारा ये कहा गया है कि अगर भारत के नागरिकों को स्वास्थ्य का संवैधानिक अधिकार दिया जाता है तो इससे किसानों, असंगठित श्रमिकों, महिलाओं और बच्चों को बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। और यहाँ पर उनके द्वारा एक प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास किया गया है और वह प्रश्न है कि भारत के नागरिकों के लिए संवैधानिक स्वास्थ्य का अधिकार क्या अर्थ रखता है। तो जैसा कि मैंने कहा कि अगर भारत में लोगों को स्वास्थ्य का संवैधानिक अधिकार दिया जाता है तो इसका सबसे ज्यादा असर यहाँ पर किसानों, असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों, महिलाओं और बच्चों को होने वाला है। उसी को लेकर के यहाँ पर एक एक करके चर्चा किया गया है। यहाँ पर किसानों को लेकर के उनके द्वारा ये कहा गया है कि जो छोटे और भूमिहीन किसान होते हैं, असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले श्रमिक होते हैं, उनकी जो कमाई है वो सीमित होती है और अपनी सीमित कमाई का एक बहुत बड़ा हिस्सा उनके द्वारा चिकित्सा लागत के रूप में खर्च किया जाता है और कभी-कभी गंभीर बीमारियों के इलाज के लिए इन लोगों को कर्ज भी लेना पड़ता है और वह इस तरीके से कर्ज जाल में फंस जाते हैं।
अगर भारत में लोगों को स्वास्थ्य का अधिकार दिया जाता है तो इससे इन छोटे और भूमिहीन किसानों को बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है, क्योंकि अगर उन्हें कम पैसे में पारदर्शी और गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल सुविधाएं दी जाएंगी तो इससे उनका पैसा बचेगा, जिसका इस्तेमाल वो अपने जीवन के अन्य भागों में कर सकते हैं। इसी तरीके से उन्होंने महिलाओं का भी जिक्र किया है और कहा है कि महिलाएं हमारी स्वास्थ्य देखभाल प्रणाली की कमियों का सबसे अधिक बोझ उठाती हैं, यानी कि उन पर सबसे ज़्यादा असर होता है। चूँकि हमारे देश में सामाजिक और आर्थिक चुनौतियां महिलाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा हैं और इसीलिए महिलाओं को छोटे से छोटे स्वास्थ्य सुविधाओं तक मुहैया नहीं होते। और अगर हम अपने देश में स्वास्थ्य का अधिकार देते हैं तो महिलाओं तक छोटी-छोटी स्वास्थ्य सुविधाओं को पहुंचाने में मदद मिलेगा, जिससे उनको भी फायदा होने वाला है। इसी तरीके से बच्चों को लेकर के उनके द्वारा ये कहा गया है कि हमारे देश में बड़ी संख्या में बच्चे गरीब और सबसे हाशिए के समुदायों से संबंध रखते हैं। वे खतरनाक परिस्थितियों में काम करते हुए बड़े होते हैं, चाहे वे खेत हों, खदानें हों, ईंट के भट्ठे हों या कारखाने हों। यहाँ पर काम करने से उनके स्वास्थ्य पर इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, ना तो स्कूल जा पाते हैं और यहाँ पर कहीं ना कहीं इन बच्चों के स्वास्थ्य पर खर्च करने के लिए इनके माता-पिता के पास पैसे भी नहीं होते। और अगर हम अपने देश में स्वास्थ्य को एक संवैधानिक अधिकार बनाते हैं तो इससे इन बच्चों को भी फायदा होगा, इन्हें फ्री में अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएं मिल सकेंगी, जिनसे इनके माता-पिता के पास कुछ पैसे बचेंगे, जिनका खर्च वो इनकी पढ़ाई लिखाई पर कर सकते हैं। तो यहाँ पर उनके द्वारा यह समझाने का प्रयास किया गया है कि अगर भारत के लोगों को स्वास्थ्य का अधिकार दिया जाता है तो इससे सबसे ज्यादा फायदा गरीब किसानों को होने वाला है, असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोगों को होने वाला है, महिलाओं को होने वाला है, गरीब बच्चों को होने वाला है। यहाँ पर उनके द्वारा यह भी कहा गया है कि अगर हम स्वास्थ्य का अधिकार लोगों को देते हैं तो इससे स्वास्थ्य सुविधाओं में निवेश भी बहुत ज़्यादा होगा और इसके कारण हमारे देश में जो आर्थिक विकास है उसमें भी इसका योगदान बढ़ेगा। यहाँ पर रोजगार में वृद्धि होगी, जिसका असर हमारे देश के लोगों के भावनात्मक, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक सुरक्षा पर भी देखा जा सकता है। तो यहाँ पर यह बात को समझाने का प्रयास किया गया है कि किस तरीके से पूरी दुनिया के द्वारा अपने अपने देश में स्वास्थ्य सुविधाओं को लेकर के चर्चाएं की जा रही हैं। बहुत सारे देशों के द्वारा अपने लोगों को मुफ्त में स्वास्थ्य सुविधाएं दी जा रही हैं और उसी को देखते हुए भारत को भी इस ओर प्रयास करना चाहिए और संविधान में एक संशोधन करके स्वास्थ्य का संवैधानिक अधिकार भारत के लोगों को देना चाहिए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है।
इसको आप लोग जरूर ध्यान में रखेंगे, जरूर पढ़ लेंगे। आइए एक और एडिटोरियल पे हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। और आज के पेपर के पेज नंबर सेवन पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है प्रोटेक्टिंग इंडियाज नेचुरल लेबोरेटरीज और ये topic GS paper one geography और जीएस पेपर टू एनवायरनमेंट से जुड़ा हुआ है। तो ये टॉपिक भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर जियोलॉजिकल लिटरेसी को लेकर के चर्चा किया गया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत में जो भू विविधता है, जो प्राकृतिक विविधता है, वो काफी ज्यादा है। भारत में ऊंचे पहाड़ आपको मिल जाएंगे, गहरी घाटियां आपको मिल जाएंगी। भारत के पास एक लंबी समुद्री तट है। भारत के पास गर्म पानी के झरने हैं, ज्वालामुखी है, विविध प्रकार की मिट्टियां हैं, खनिज युक्त क्षेत्र हैं और इस कारण से भारत को दुनिया में प्राकृतिक प्रयोगशाला के रूप में भी जाना जाता है। और हमें इन सभी को सजोकर रखने की आवश्यकता है और इसी को लेकर के यहाँ पे चर्चा किया गया है। कुछ एग्जाम्पल यहाँ पर दिए गए हैं। यहाँ पर यह बताया गया है कि गुजरात के कच्छ में डायनासोर के जीवाश्म पाए जाते हैं। तो कहने का आशय ये है कि भारत में जो भू विविधता है, जो प्राकृतिक विविधता है, वो काफी ज्यादा है और लेकिन इतनी ज्यादा भू विविधता होने के बावजूद हमारे देश में भूवैज्ञानिक साक्षरता के प्रति सरकार की उदासीनता है। कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटी में इसको लेकर के काफी कम चर्चाएं होती हैं और यहाँ पर यह कहा गया है कि ऐसी बातें जो हैं यह अभी के समय में बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि हम ग्लोबल वार्मिंग जैसे संकट का सामना कर रहे हैं। और यहाँ पर इसी बात को कहने का प्रयास किया गया है कि ग्लोबल वार्मिंग को देखते हुए भारत को अपनी भूवैज्ञानिक साक्षरता को बढ़ाना चाहिए। भूवैज्ञानिक साक्षरता का मतलब यहाँ पर यह है कि लोगों को हमारे देश की जो भू विविधता है उसके बारे में जानकारी देनी चाहिए, उन्हें यह बताना चाहिए कि क्यों हमें अपनी प्राकृतिक और भू विविधता को बचाने की आवश्यकता है। इस विषय पर यूनेस्को के द्वारा भी 1991 में एक अंतर्राष्ट्रीय संगोष्ठी का आयोजन किया गया था। आपको ध्यान में रखना है कि ये आयोजन डिग्रे फ्रांस में किया गया था 1991 में, और यहाँ पर हमारे ग्रह की साझा भूवैज्ञानिक विरासत के महत्व को लेकर के चर्चा किया गया था। और इसी अंतर्राष्ट्रीय संगोष्ठी में यह घोषणा किया गया था कि दुनिया में ऐसी जगहें जो कि भूवैज्ञानिक तरीके से बहुत ही विशेष हैं, उन्हें बचाने का प्रयास किया जाएगा, यानी कि यहाँ पर भू पार्कों को स्थापित करने को लेकर के चर्चा किया गया था। और योजना बनाई गई थी कि दुनिया में ऐसे भूपार्क जो कि हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, उनको सजोकर रखने के लिए काम किया जाएगा। ये जो भू पार्क होंगे उनके द्वारा जनता को शिक्षित भी किया जाएगा कि क्यों ये महत्वपूर्ण है, ये कैसे बने हैं, और एक तरीके से ये साइटें भू पर्यटन को भी बढ़ावा देंगी, रोजगार को भी बढ़ावा देंगी और जनता के बीच में इनके संरक्षण को भी बढ़ावा देंगी। और इसी को आगे बढ़ाते हुए यूनेस्को के द्वारा भू विरासत साइटों की एक वैश्विक नेटवर्क को बढ़ावा देने का कार्यक्रम बनाया गया और इसी कार्यक्रम के अनुसार यूनेस्को के द्वारा भू पार्क विकसित करने के लिए दिशा निर्देश जारी किए गए और आज पूरी दुनिया में 44 देशों में 169 ग्लोबल जियो पार्क हैं। यहाँ पर यह जानकारी दिया गया है कि वियतनाम और थाईलैंड जैसे छोटे देशों ने भी अपने देशों में इन जियो पार्क को स्थापित किया है, लेकिन भारत में जियो पार्क को लेकर के ऐसी कोई भी कानूनी नीति नहीं है। यहाँ पर इसी को लेकर के चर्चा किया गया है कि जिस तरीके से दुनिया के छोटे-छोटे देशों ने अपने देश में पाई जाने वाली भू विविधताओं को संरक्षित करने के लिए जियो पार्क का निर्माण किया है, लेकिन भारत जहां पर इतनी ज्यादा भू विविधता है वहां पर अपनी भू विविधता को बचाने के लिए ना तो कोई कानून बनाया गया है और ना ही आगे सरकार की ऐसी कोई नीति दिखती है। यहाँ पर यह जरूर कहा गया है कि भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के द्वारा राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक स्मारकों की स्थापना की गई है जिनकी संख्या 32 है, लेकिन भारत में एक भी जियो पार्क नहीं है जिसे यूनेस्को के द्वारा मान्यता दिया गया हो। और आपको यहाँ पर यह भी ध्यान में रखना है कि भारत के द्वारा यूनेस्को ग्लोबल जियो पार्क की स्थापना को साइन भी किया गया था, यानी कि यहाँ पर जो संधि हुई थी दुनिया के देशों के बीच में 1991 का जो सम्मेलन हुआ था, वहां पर भारत के द्वारा भी उस घोषणा पर हस्ताक्षर किए गए हैं, लेकिन अभी तक जियो पार्क को लेकर के भारत के द्वारा कोई भी ठोस कदम नहीं उठाया गया है। इस एडिटोरियल में यह समझाने का प्रयास किया गया है किस तरीके से विकास के नाम पर हमारे द्वारा हमारे इन साइटों को खत्म किया जा रहा है और यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं। यहाँ पर गुजरात के कच्छ जिले के अंजार का एग्जाम्पल दिया गया है, जहां पर इरिडियम की मात्रा पाई गई थी, जो यह बताता है कि यहाँ पर बड़े पैमाने पर उल्कापिंड गिरे होंगे, जिसके कारण 65 मिलियन वर्ष पहले डायनासोर विलुप्त हो गए थे। लेकिन एक नया रेल ट्रैक बिछाने के नाम पर इस पूरे साइट को नष्ट कर दिया गया, जो कि हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण था। इसी तरीके से राजस्थान के अजमेर का भी यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है, जहां पर नेफलाइन साइनाइट नाम की एक अनूठी चट्टान पाई जाती थी, लेकिन सड़क को चौड़ा करने के नाम पर इस पूरी की पूरी साइट को ही खत्म कर दिया गया। यहाँ पर कहने का आशय यह है कि हम विकास के नाम पर इन महत्वपूर्ण साइटों को खत्म करते जा रहे हैं क्योंकि हमें इसके इंपॉर्टेंस के बारे में पता नहीं है, यह कितने महत्वपूर्ण है इस बारे में हम नहीं जानते हैं। और इसीलिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि इन सभी को बचाने के लिए भारत में एक भू संरक्षण कानून की आवश्यकता है, जो कि अभी तक नहीं है। यहाँ पर कहा गया है कि भू विरासत स्थलों को संरक्षित करने के लिए एक कानून की आवश्यकता है। हालांकि हमारे देश में जैविक विविधता अधिनियम 2002 लागू किया गया है और उसके तहत भारत में 18 अधिसूचित बायोस्फीयर रिजर्व हैं, लेकिन ये काफी नहीं है। जब भी सरकार के द्वारा भूमि उपयोग को लेकर के कोई योजना बनाई जाती है तो यहाँ पर भू विरासतों के संरक्षण का भी कानून होना चाहिए, जिससे कि विकास के नाम पर इन महत्वपूर्ण साइटों को खत्म ना किया जाए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है ये, और यहाँ पर यह समझाने का प्रयास किया गया है कि भारत सिर्फ सामाजिक विविधताओं से भरा हुआ देश नहीं है, बल्कि प्राकृतिक विविधताओं से भरा हुआ देश भी है और हमें अपने इस प्राकृतिक विविधताओं को बचाने को लेकर के प्रयास करने चाहिए। दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति ये है कि अभी भारत सरकार के द्वारा इन विरासतों को बचाने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया है। यहाँ पर इस बात की जानकारी दी गई है सबसे अंतिम में कि 2009 में जरूर एक बिल राज्यसभा में पेश किया गया था, लेकिन बाद में सरकार के द्वारा इस बिल को वापस ले लिया गया। कहने का ऐसा ये है कि भारत सरकार के पास इसको लेकर के कोई भी नीति नहीं है, जो कि दुर्भाग्यपूर्ण है। तो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है ये, और यहाँ पर यह समझाने का प्रयास किया गया है कि हमें अपने भू विविधता को समझना होगा, उसे बचाने के प्रयास करने होंगे। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। भारत और चाइना के बीच में जो कोर कमांडर लेवल की वार्ता हुई है उसको लेकर के आज के पेपर में न्यूज आया है और एक एडिटोरियल भी इससे जुड़ा हुआ है जो कि पेज नंबर 6 में आया है। और ये न्यूज और ये एडिटोरियल एक ही विषय से जुड़े हुए हैं और वो विषय है जीएस पेपर 2 का इंटरनेशनल रिलेशन। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर सैन्य गतिरोध के 1.5 साल हो चुके हैं और यहां पर भारत और चीन के बीच में कोर कमांडर स्तरीय वार्ता के 13वें दौर में इस गतिरोध को दूर करने को लेकर के कोई भी प्रगति नहीं हुई है और इसी को लेकर के यहाँ पर चर्चा किया गया है। यहाँ पर जो एडिटोरियल है उसमें यह समझाने का प्रयास किया गया है कि किस तरीके से इन दोनों देशों के बीच में जो अभी डेडलॉक कायम हुआ है वह इन दोनों देशों के लिए खतरनाक हो सकता है, क्योंकि दोनों देशों के द्वारा अपनी अपनी सीमाओं पर 50,000 से ज्यादा सैनिकों को इकट्ठा किया गया है। और यहाँ पर जो वार्ता हुई है 13वीं दौर की, उसमें हॉट स्प्रिंग को लेकर के चर्चा हुई है। आप सभी जानते होंगे कि पेंगोंग त्सो और गोगरा पोस्ट के उत्तर और दक्षिणी तट से डिसएंगेजमेंट हो चुका है और यहाँ पर जो वार्ता हुई है वह हॉट स्प्रिंग को लेकर के हुई है, लेकिन ये वार्ता अभी आगे नहीं बढ़ पाया है। आपको ये भी ध्यान में रखना है कि चीन के सैनिकों के द्वारा भारतीय सैनिकों को देपसांग मैदानों पर पारंपरिक गश्ती बिंदुओं तक पहुंचने से रोका जा रहा है, जो उत्तर में काराकोरम दर्रे के पास दौलत बेग ओल्डी की रणनीतिक भारतीय चौकी के ज्यादा दूर नहीं है। आप इसे इमेज में देख सकते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो पेंगोंग सो का इलाका है, इसके नॉर्थ बैंक और साउथ बैंक से दोनों सेनाओं को पीछे हटा लिया गया है, लेकिन ये जो हॉट स्प्रिंग का इलाका है और जो गोगरा पोस्ट है, वहां पर अभी भी भारत और चीन के सैनिक एक दूसरे के सामने डटे हुए हैं। और आप देख सकते हैं कि ये जो हॉट स्प्रिंग है वह दौलत बेग ओल्डी से ज्यादा दूर नहीं है, जो कि भारत के लिए काफी महत्वपूर्ण है। और भारत के द्वारा इसी हॉट स्प्रिंग इलाके में डिसएंगेजमेंट को लेकर के चर्चा की जा रही थी, लेकिन यहाँ पर गतिरोध अभी दोनों सेनाओं के बीच में कायम है। यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि जो बातचीत है यह इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि हाल ही में चीन ने उत्तराखंड के बाराहोती में और अरुणाचल प्रदेश की तवांग में भी आक्रामकता दिखाने की कोशिश की थी। आप सभी जानते हैं कि पिछले दिन न्यूज आया कि चीन के सैनिकों के द्वारा उत्तराखंड में और अरुणाचल प्रदेश में भारतीय सीमा में दाखिल हुए हैं वो लोग, और दोनों सेनाओं के लोगों के बीच में कुछ धक्का मुक्की भी हुई है, जिसे कि बाद में सुलझा लिया गया। लेकिन यहां पर जो गतिरोध कायम हुआ है उसका लेना देना कहीं ना कहीं इस आक्रामकता के साथ भी है। और यहां पर आपको यह भी ध्यान में रखना है कि दोनों सेनाओं के द्वारा कोई संयुक्त बयान यहां पर नहीं दिया गया है, बल्कि दोनों सेनाओं ने इस मीटिंग को लेकर के अलग-अलग बयान दिए हैं। यहां पर भारत का कहना है कि भारत जो बचे हुए इलाके हैं, यानी कि हॉट स्प्रिंग, गोगरा पोस्ट, उन सभी में डिसएंगेजमेंट को लेकर के ये वार्ता चाहता था, लेकिन चीन के द्वारा इसको लेकर के कोई भी सहमति प्रकट नहीं की गई है। और उल्टे यहां पर जो चीन का बयान आया है उसमें उसके द्वारा ये कहा गया है कि भारत के द्वारा जो मांगे हैं वह चीन नहीं मांग सकता, यानी कि यहां पर चीन आसानी से इन इलाकों से पीछे नहीं जाने वाला। यहां पर भारतीय सेना प्रमुख के द्वारा भी कुछ दिनों पहले यह कहा गया था कि चीन के द्वारा इन इलाकों में बहुत ही ज्यादा निर्माण किया जा रहा है, इसका मतलब यह है कि वो अभी यहां से पीछे हटने वाले नहीं हैं। और इसको देखते हुए ये जो डेडलॉक है वो काफी डेंजरस हो सकता है, काफी खतरनाक हो सकता है, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा कि एलएसी के दोनों तरफ लगभग पचास हजार सैनिक अभी भी वहां पर जमे हुए हैं और कभी भी स्थिति यहां पर भयानक हो सकती है। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर सेवन पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है टैकलिंग द क्लाइमेट क्राइसिस, और ये टॉपिक जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट से जुड़ा हुआ है। इस एडिटोरियल में आईपीसीसी यानी कि intergovernmental panel on climate change, उसकी जो छठी आकलन रिपोर्ट है उसका जिक्र किया गया है। और इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि जो पिछला दशक है यानी कि 2011 से 2020 का जो दशक है वह 1850 से 1900 की अवधि की तुलना में 1.09 डिग्री सेल्सियस अधिक गर्म रहा है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आईपीसीसी के रिपोर्ट में कही गई है। और यहाँ पर यह भी कहा गया है कि जो 1.5 डिग्री सेल्सियस का ग्लोबल वार्मिंग सीमा तय किया गया था उसके भी टूटने की यहाँ पर संभावना है, यानी कि बहुत जल्द ही हम इस सीमा को भी पार कर जाएंगे।
इस रिपोर्ट में भारत को लेकर के ये कहा गया है कि भारत को और अधिक गर्मी की लहरों, भारी मानसून और चरम मौसम में वृद्धि के प्रति तैयार रहना चाहिए, यानी कि भारत पर भी क्लाइमेट चेंज का असर बुरा होने वाला है। और यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में भारत को मौसम की चरम सीमा से सातवां सबसे अधिक प्रभावित देश का दर्जा दिया गया है। और इसी को लेकर के यहाँ पर चर्चा किया गया है और कहा गया है कि अगर भारत इन दुष्प्रभावों से बचना चाहता है तो भारत को यहाँ पर अपनी स्ट्रेटजी में बहुत सारे परिवर्तन करने होंगे और यहाँ पर कुछ परिवर्तन को लेकर के बातें कही गई हैं। यहाँ पर कहा गया है कि अनुकूलन और लचीलेपन को मजबूत करने के लिए भारत निम्नलिखित कार्य कर सकता है। यहाँ पर जो पहला सुझाव दिया गया वो ये है कि भारत को उच्च गुणवत्ता वाले मौसम संबंधी आंकड़ों की जरूरत है, जिससे कि हम संकट से बेहतर तरीके से निपट सकें। अगर हमें प्रारंभिक चेतावनी जल्दी मिल जाती है, सटीक मिलती है, अगर जो पूर्वानुमान है वो सटीक होता है, तो यहाँ पर जो आने वाले संकट है उससे हम बेहतर तरीके से निपट सकते हैं। जैसा कि आप देखते हैं कि भारत में हमेशा चक्रवात आते रहते हैं, तो अगर हमें उसकी प्रारंभिक चेतावनी सही तरीके से मिल जाती है तो यहाँ पर भारत होने वाले जान और माल के नुकसान से बच सकता है। यहाँ पर जो दूसरा सुझाव ये दिया गया है कि हमें ऐसे उत्पादों को यहाँ पर बढ़ावा देना होगा जो पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करती हों, और हमें लोगों को यह समझाना होगा कि वे ऐसे उत्पादों का ही उपयोग करें जिससे कि किसी भी तरीके का पोल्यूशन नहीं फैलता हो। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे द्वारा प्लास्टिक का बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है, तो यहाँ पर उसी को लेकर के ये बातें कही जा रही हैं कि हमें लोगों को यह समझाना चाहिए कि वैसे उत्पाद जो पर्यावरण के लिए सही नहीं है उनका उपयोग वे कम करें। तीसरा जो सुझाव यहाँ पर दिया गया वो ये है कि निजी क्षेत्र को इस तरह की टेक्नोलॉजी विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। उन्हें कृषि, स्वास्थ्य, बुनियादी ढांचे, बीमा और जोखिम प्रबंधन में भी भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे वे नई-नई टेक्नोलॉजी ला सकें। और जो चौथा सुझाव यहाँ पर दिया गया वो ये है कि भारत को ऐसे नियम बनाने होंगे जिससे कि हम अपने जंगलों और मैंग्रोव की रक्षा कर सकें, जिससे कि जलवायु संबंधी जो जोखिम है वो भारत में कम किया जा सके। तो यहाँ पर कुछ सुझाव दिए गए हैं इस रिपोर्ट को देखते हुए, जिससे कि जो भारत पर असर पड़ेगा क्लाइमेट चेंज का, उसको कम किया जा सके। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर वन पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है industry six clarity on space policy, और ये topic GS paper three science and technology से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सोमवार को प्रधानमंत्री के द्वारा भारतीय अंतरिक्ष संघ का शुभारंभ किया गया, जो भारतीय अंतरिक्ष क्षेत्र के विभिन्न हितधारकों से युक्त एक औद्योगिक निकाय है। इस संगठन में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जैसे सरकारी निकाय हैं और भारतीय एयरटेल, वनवेब, टाटा समूह की नेलकॉम, एल एन टी जैसी निजी दूरसंचार कंपनियां भी शामिल हैं। अगर हम इस संगठन के लक्ष्य की बात करें तो इसका मुख्य लक्ष्य है भारत को अंतरिक्ष उद्योग में वैश्विक नेता के रूप में उभारना और यहाँ पर जो सरकार के द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं उसमें सरकार का मदद करना। तो यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण पहल किया गया है सरकार के द्वारा और यहाँ पर स्पेस टेक्नोलॉजी में, स्पेस क्षेत्र में जो है प्राइवेट कंपनियों को भागीदार बनाने को लेकर के सरकार ने अपनी नीति में परिवर्तन किया है। लेकिन यहाँ पर जो इंडस्ट्री के लोग हैं उनके द्वारा स्पेस पॉलिसी को लेकर के कुछ सवाल उठाए गए हैं। आप सभी जानते हैं कि सरकार के द्वारा इस संघ को तो बना दिया गया, लेकिन अभी तक जो नई स्पेस पॉलिसी है उसे उजागर नहीं किया गया है और इसी की चर्चा यहाँ पर किया गया है। यहाँ पर उनके द्वारा कहा गया है कि सरकार को जल्द से जल्द अपनी जो स्पेस पॉलिसी है उसे उजागर कर देना चाहिए, जिससे कि ये जो इंडस्ट्री के लोग हैं वह संतुष्ट हो पाएं कि सरकार की मंशा क्या है और सरकार किस हद तक जाकर के उनका सहयोग कर सकती है स्पेस टेक्नोलॉजी में। और इन्हीं सब बातों का यहाँ पर जिक्र किया गया है। और सबसे जो इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि यहाँ पर मांग की गई है इंडस्ट्री के लोगों के द्वारा कि जो नई स्पेस पॉलिसी है उसे जल्द से जल्द इनके सामने रखा जाए, जिससे इनकी जो आशंकाएं हैं वो दूर हो सकें। आइए अब आज के विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, भारत की भूविविधता प्राकृतिक विविधता अद्वितीय है। इस भूवैज्ञानिक विरासत को संरक्षित करना उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि जैव विविधता और सांस्कृतिक विरासत की रक्षा करना। इस कथन पर चर्चा करें। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और जब आप इसके उत्तर की रचना करेंगे तो आप यहाँ पर ये समझाएंगे कि किस तरीके से भारत में हर प्रकार की भूविविधता पाई जाती है। जैसा कि मैंने वहां पर चर्चा किया कि भारत में ज्वालामुखी भी हैं, समुद्री तट भी हैं, पहाड़ भी हैं, घाटियां भी हैं, और हमें इन सभी के महत्व को समझने की जरूरत है। और इसके बाद जब आप मुख्य भाग में चर्चा करेंगे तो आप ये बताने का प्रयास करेंगे कि किस तरीके से इतनी भूविविधता होने के बावजूद भारत में इन विरासत स्थलों को बचाने के लिए कोई भी ठोस कानून नहीं है। यहाँ पर आप इस बात का भी उल्लेख करेंगे कि किस तरीके से विकास के नाम पर इन स्थलों को हटाया जा रहा है, मिटाया जा रहा है, जिसको कि रोकने की आवश्यकता है। और इन सभी बातों का उल्लेख करते हुए आप अपने उत्तर की संरचना कर सकते हैं। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। क्वेश्चन नंबर टू है, सभी के लिए स्वास्थ्य का संवैधानिक अधिकार की आवश्यकता है, इस कथन का मूल्यांकन करें।
तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और जब आप इसके उत्तर की संरचना करेंगे तो यहाँ पर भूमिका में ये बताएंगे कि किस तरीके से महामारी के दौरान हमें यह पता चला कि हमारी जो स्वास्थ्य देखभाल प्रणाली है उसमें काफी कमियां हैं। इस महामारी ने उन कमियों को उजागर किया है और हमें जो संकेत यहाँ से मिले हैं उन संकेतों को भूलना नहीं चाहिए। और यहाँ पर मुख्य भाग में आप ये समझाने का प्रयास करें कि अगर भारत के नागरिकों को स्वास्थ्य का संवैधानिक अधिकार दिया गया तो इससे किन लोगों को सबसे ज्यादा फायदा होने वाला है, जिसकी चर्चा एडिटोरियल में किया गया है। आप यहाँ पर किसानों, असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों, महिलाओं और बच्चों पर इसके पड़ने वाले प्रभावों की जिक्र करें और यह समझाने का प्रयास करें कि किस तरीके से यह अधिकार इनके जीवन को बदल सकता है। आशा करता हूं कि आपको आज का यह समाचार विश्लेषण पसंद आया होगा। सारे टॉपिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आप इनको रिवाइज कर लेंगे। मेरे द्वारा जो कही गई बातें हैं उसको ध्यान में रख करके आप इनको पढ़ेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं समाचार विश्लेषण के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।